हाँ जी, नमस्कार, राधे राधे, हर महादेव, मैं आपका आचार्य देव। आज हम बात करेंगे बुध महाराज की गोचरी स्थिति को थर्टी फ़र्स्ट मार्च को बुध महाराज सेनापति मंगल की मेष राशि में जा रहे हैं। बुध को स्वतः जो ब्रह्मांड के या नवग्रह में राजकुमार की पदवी से विभूषित है। बुध मतलब बुद्धिमान, बुध मतलब बुद्धि, बुध मतलब यज्ञ, बुध मतलब भगवान विष्णु, बुध मतलब जो संसार में चलायमान चीज़ें हैं, जितने भी वाहन हैं, जितने वार्तालाप हैं, बुध हरियाली का प्रतीक है। संसार में हरियाली हो या आपकी ज़िंदगी में हरियाली हो, बुध वाकपटुता का प्रतीक है। ऐसे बुध महाराज राजकुमार की संज्ञा से विभूषित हैं और सेनापति मंगल के मेष राशि मूल त्रिकोण राशि में कर रहे हैं प्रवेश। वहीं पे राहु मिलेंगे, वहीं पे गुरु मिलेंगे, वहीं पे सूर्य मिलेंगे। तो बुध महाराज क्या गोचरी स्थित करेंगे? 31 मार्च से लेके 7 जून तक बुध महाराज यहीं पे रहने वाले हैं। मेष राशि से लेके मीन राशि पर्यंत तक, मेष लगन से लेके मीन लगन पर्यंत तक यह कैसे, कहाँ, कब, कितना प्रभाव डालेगा, इसकी जानकारी देंगे। चर्चा आरंभ करें उससे पहले विनम्र अनुरोध है, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करिए, क्योंकि ज्योतिष मंजरी नक्षत्रवाणी वह चैनल है जो ज्योतिष के मूलभूत आधार अर्थात नक्षत्रों की बात करता है। अगर स्पीड ज़्यादा लगे तो साइड में जो ऐसे बटन है ना, उसको थोड़ा सा प्ले करके स्लो कर लीजिएगा, क्योंकि अपना मरकरी जो है ना स्लो बोलता ही नहीं, फास्ट बोलता है। स्लो बोलता है तो हैंग करने लगता है। हालांकि स्लो बोलने से क्या है कि स्लो बोल भी सकता हूँ, चलिए आज कोशिश करता हूँ, धीरे धीरे बताता हूँ। मेष राशि, मेष लग्न, पहला आपका लग्न आपकी राशि आ रही है। तो बुध महाराज 31 मार्च को आपकी कुंडली में प्रवेश कर रहे हैं और इस समय मंगल और बुध आपस में एक्सचेंज कर रखे हैं। मंगल महाराज बुध की राशि में, बुध महाराज मंगल की राशि में। एक्सचेंज योग सदैव अच्छा नहीं होता। ज़्यादातर हम लोग कुंडली में कह देते हैं कि राशि परिवर्तन है तो अत्यंत शुभ सुंदर परिणाम मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। देखिए, आप जाके आप जाके बैठ जाइए हॉस्पिटल में, या हॉस्पिटल आपके पास आ जाए, क्या फ़ायदा मिलेगा आपको? कोई फ़ायदा मिलेगा क्या? कोई फ़ायदा, नुकसान हो जाएगा। तो बुध क्या है, आपके हॉस्पिटल के स्वामी हैं और लग्नेश आपके मिथुन राशि में प्रवेश कर गए हैं। तो ये जो परिवर्तन है मानसिक तनाव देने वाला है, चोट देने वाला है, सर दर्द देगा। क्या देगा? सिर दर्द देगा। इसलिए आपको बुध की रश्मियों को तोड़ना चाहिए, बुध के मंत्रों का जाप करना चाहिए, बुध की चीज़ों को दान करना चाहिए और मंगल को मजबूत करना चाहिए। नहीं तो इस समय आपको इस सर पे चोट लग सकती है। सर पे मतलब तनाव तो जरूर रहेगा, चोट लगे चाहे ना लगे, तनाव जरूर रहेगा। सावधानी के साथ काम करिए, नहीं तो धन हानि भी होती हुई दिखाई दे रही है। क्या करें? बुध के मंत्रों का जाप करें या न करें, बुध की चीज़ों का दान जरूर करें। मंगल के मंत्रों का जाप करें, हनुमान चालीसा की अपेक्षा बजरंग बाण का पाठ करें, श्रेयस्कर होगा आपके लिए।
वृषभ लगन वृषभ राशि, वृषभ लगन वृषभ राशि वालों के लिए गोचरी स्थिति बन रही है, द्वादश भाव में बन रही है। कहाँ बन रही है? द्वादश खर्च के घर में बन रही है। वाणी खर्च, प्रेम खर्च, विद्या खर्च, एजुकेशन खर्च, कंसंट्रेशन खर्च, सारी चीज खर्च हो रही है। थोड़े लापरवाह हो रहे हैं आप, लापरवाही थोड़ी सी भारी पड़ेगी। पेट संबंधी परेशानी आएगी, उदर विकार आएगा। ये जो आप कंसंट्रेट नहीं हो रहे हैं ना, मस्ती करते हुए कंसंट्रेशन का अभाव हो रहा है, ये आपको भारी पड़ने वाला है। यात्रा करते समय बटुआ का, मोबाइल का, पर्स का, कीमती सामान का विशेष ध्यान रखें, नहीं इस समय आपके अपने लोग ही हाथ साफ कर देंगे। कहीं ना कहीं आर्थिक रूप से नुकसान का समय है। बुध को मजबूत करके रखिए। यदि पता है कि वृषभ लगन है राशि पे नहीं, तो एक पन्ना पहन के रखिए, बेहतर परिणाम मिलेगा। गम गणपतये नमः, ओम ब्राम ब्रीम ब्रौम सह बुधाय नमः जाप करना श्रेष्ठ परिणाम देने वाला है। मिथुन लगन मिथुन राशि, मिथुन लगन मिथुन राशि में भी स्थिति वही है जैसे मेष लगन मेष राशि में थी। यहाँ पे भी दोनों ने एक्सचेंज कर रखा है। तो मेष लगन में बुध के अंदर देखिए उतनी क्षमता नहीं है कि आपको चोट दे, लेकिन मंगल के अंदर क्षमता है, फट से चोट दे देगा। तो मंगल आपके खष्टेश है और मंगल लाभेश होके आपके लगन में चल रहे हैं तो लाभ तो कराएँगे। पहले पैसा दे देंगे कि दवा करा लीजिए, उसके बाद चोट देंगे। तो बचा के वाहन वगैरह चलाइएगा, सर पे चोट लगने की संभावनाएँ बन रही हैं, लेफ्ट हैंड ब्रेक होने की संभावना बन रहा है, लेफ्ट हैंड ब्रेक होने के चांसेस बन रहे हैं। तो हेलमेट लगा के चलो मेरे भाई, हाथ में चोट लगेगी कोई दिक्कत नहीं है। हाथ बहुत लोग तोड़वा के बैठे हैं, मैं स्वतः तोड़वा के बैठा हूँ, ये अभी राड लगवाया हूँ, निकलवाने जाऊँगा तो हाथ टूट जाएगा कोई दिक्कत नहीं, सर फटेगा दिक्कत हो जाएगी। हेलमेट लगा के चलिए, सावधानी से चलिए। वन में रहने वाले नर अर्थात बानर जहाँ भी मिल जाएं आपको, बंदर मिल जाए, उनको गुड़ चना खिलाइए या केले वगैरह कुछ उनको खिलाइए, बेहतर परिणाम देगा। हनुमान जी के मंदिर में एक ध्वजा चढ़ा के आइए। बुध को मजबूत करना आपके लिए श्रेष्ठ परिणाम देने वाला है, इसलिए आपको पता है कि आपका लगन मिथुन है तो एक पन्ना धारण करके रखिए, श्रेष्ठ परिणाम आपको मिलेगा। सावधानी से वाहन चलाइएगा, क्योंकि लाभ के घर में चल रहे हैं, मंगल लगन में चल रहे हैं, गति आप ज़्यादा पकड़ रहे हैं, राहु भी गति पकड़ा रहा है, थोड़ा सावधानी से चलिएगा। चार चार ग्रहों की युति इसमें लाभ भाव में लाभ देने के लिए कृत संकल्प है, लाभ इन किन प्रकार आपको मिलेगा। तो आप बीमा सीमा का नहीं करा रखे हो ना, तो उसको रिन्यू करा लीजिए। कोई भी अगर और ठोकेगा ना तो उसके ऊपर क्लेम कर दीजिएगा, आपको पैसा मिल जाएगा, ऐसे लाभ होगा। कर्क लगन कर्क राशि, कर्क लगन कर्क राशि में बुध की गोचरी स्थिति तनाव देने वाली है। नौकरी के क्षेत्र में पिता से संबंध में बेहतर नहीं होगा। थोड़े से नौकरी की वजह से आप बाहर टीडी वगैरह भेजे जा रहे हैं या नौकरी में परेशानी आ सकती है। आपके लापरवाही जो वातावरण है, लापरवाही वाला जो नेचर है ना, कल कर लेंगे, वो इस समय भारी पड़ रहा है। पिता के संबंध, पिता से संबंध भी खराब हो रहे हैं, पिता के स्वास्थ्य में भी गिरावट आ रही है। कर्मा का स्वामी व्यय भाव में है और व्यय का स्वामी कर्म भाव में, तो कर्म का व्यय हो रहा है। जो आप काम करेंगे ना, उसका फायदा आपको नहीं मिल पा रहा है।
तो बेवजह काम मत करिए, देख लीजिए काम नहीं हो सकता। बेवजह थोड़ा भाग दौड़ कम करिएगा, क्योंकि मंगल द्वादश में है और इसमें भाग दौड़ का फ़ायदा आपको नहीं मिलता। तो बुध आपके लिए बहुत अच्छे नहीं है। बुध की चीज़ों का दान करिए, पंछियों को दाना डालिए, गणपति को दूर्वा चढ़ाते रहिए, परमात्मा आपका रक्षण कर ले जाएंगे। सिंह लगन सिंह राशि, सिंह लगन सिंह राशि के लिए गोचरी स्थिति बेहतर है। बुध आपके दो दो धन भावों के स्वामी हैं और यहाँ पे जो एक्सचेंज योग बन रहा है ना बुध मंगल का, हंड्रेड परसेंट लाभकारी है, लाभकारी है, कोई डाउट नहीं है। तो सिंह लगन सिंह राशि वालों के लिए बुध की गोचरी स्थिति एक सौ एक परसेंट लाभ देने वाली है। देखिए बुध आपके धन के स्वामी है, लाभ के स्वामी है, भाग्य के घर में गोचर कर रहे हैं और आपके भाग्य का स्वामी लाभ के घर में गोचर कर रहा है, तो लाभेश का आपस में एक्सचेंज धनात्मक दृष्टिकोण से बेहतर परिणाम देगा। धर्म से आप जुड़े रहेंगे, पिता से भी जुड़े रहेंगे, लोगों का प्यार स्नेह मिलेगा, बढ़िया होगा। वाहन चलाते समय गति ज़्यादा न पकड़ें, स्लो स्लो स्लोली गति से वाहन चलाएं। कन्या लगन कन्या राशि, कन्या लगन कन्या राशि के लिए जो बुध की गोचरी स्थिति है श्रेष्ठ परिणाम नहीं देने वाली है, आपको फंसा देगी। आपके लग्नेश अष्टम भाव में जा रहे हैं, राशि षष्टम भाव में जा रहे हैं। कुछ लोगों का प्रश्न था कि राशि और लगन में क्या अंतर है, हमने इसके लिए स्वतंत्र वीडियो बनाया है, जाके देख लीजिएगा। लगन बहुत इंपॉर्टेंट है वनस्पत राशि के। अब आप जिस मोबाइल से देख रहे हैं ना, ये मोबाइल क्या है, आपका लगन है। ये मोबाइल आपका लगन है और इसमें लगी हुई सिम जो है वो आपकी राशि है। अगर आपका सिम नहीं है तो आप क्या करोगे, किसी से बात नहीं कर पाओगे। लेकिन अगर मोबाइल ही नहीं है तो सिम का क्या यूज़ है बताओ, सिम आप रख के क्या कर लो जाओगे। मोबाइल अगर नहीं आपका नहीं है तो मोबाइल में आप फिल्म देख सकते हो, बिना सिम के भी देख सकते हो। आपने डाउनलोड कर रखी है, मेमोरी लगा रखी है, आप गेम खेल सकते हो, आप मूवी देख सकते हो, उसमें कोई गेम लगा के खेल सकते हो, गाना सुन सकते हो। मतलब सिम के ना रहने के बावजूद भी मोबाइल का बहुत ज़्यादा उपयोग है, लेकिन मोबाइल के ना रहने के बाद सिम का उपयोग नहीं है। इसलिए लग्न मतलब मोबाइल और राशि मतलब आपकी सिम। सिंपल सा आपको उपाय बता रहा हूँ, सिंपल सा उपाय नहीं, सिंपल सा डेफिनेशन बता रहा हूँ। बहुत तरीके के डेफिनेशन हो सकते हैं, अपने अपने समझाने का समझने का अंदाज अलग अलग है। तो यहाँ पे आपके बुध महाराज जा रहे हैं अष्टम भाव में, तो बुध का अष्टम भाव में जाना, राहु के साथ होंगे, सूर्य के साथ होंगे, गुरु के साथ होंगे, बेहतर परिणाम नहीं देगा। राहु कुंडली में ठीक नहीं है, पक्का डेफिनेटली चोट लगेगी, मान होगा, सॉरी अपमान होगा, सम्मान में हानि आएगी, नौकरी पे परेशानी आएगी। इसके लिए हमने स्वतंत्र वीडियो बना रखा है, वहाँ जाके देख लीजिएगा। तुला लगन तुला राशि, तुला लगन तुला राशि वालों के लिए जो गोचरी स्थिति है दाम्पत्य जीवन के लिए बहुत बेहतर नहीं जाएगी। व्यय भाव का स्वामी दाम्पत्य के घर में गोचर करेगा, किसी थर्ड आदमी की एंट्री होती हुई दिखाई दे रही है, तो सावधानी के साथ काम करें।
सावधानी के साथ काम करें, बेहतर होगा, खासकर पूरा अप्रैल। अप्रैल के बाद अच्छा जाएगा, अप्रैल तक सावधानी से काम करें। वृश्चिक लगन वृश्चिक राशि वालों के लिए जो गोचरी स्थिति है, शत्रुहंता योग का निर्माण कर सकती है। यदि आपके लग्नेश ठीक है, महादशा अंतरदशा चल रही है तो यह योग शत्रुहंता योग में कन्वर्ट कर देगी। धनु लगन धनु राशि, धनु लगन धनु राशि वालों के लिए गोचरी स्थिति अच्छी है, आप प्रेम विवाह में जा सकते हैं। धंधा भी आपका मंदा नहीं पड़ेगा, धंधा अच्छा चलेगा। नौकरी इत्यादि क्षेत्र में भी सफलता मिलेगी। नौकरी की अपेक्षा धंधे में ज़्यादा फायदा हो रहा है, व्यापार में ज़्यादा लाभ हो रहा है। प्रेम में और प्रेम को परिणय सूत्र में बांधना चाहते हैं तो समय आपके लिए श्रेष्ठ जाने वाला है, आपके लिए बेहतर परिणाम देगा। मकर लगन मकर राशि, मकर लगन मकर राशि में जो गोचरी स्थिति है, घर में तनाव को बढ़ाने वाली है। घर का जो वातावरण है वो बहन की वजह से, बुआ की वजह से या छोटे बच्चों की वजह से खराब हो रहा है। इधर की बातें उधर, उधर की बातें इधर, संबंधों में आएगी खराबी, इसलिए बातों को करिए डिस्कनेक्ट, घर में हो जाएगी राधे राधे। कुंभ लगन कुंभ राशि, कुंभ लगन कुंभ राशि में जो गोचरी स्थिति बन रही है, बढ़िया बन रही है। बुध महाराज आपकी कुंडली में आयुष्य के स्वामी हैं, आयु के घर में गोचर करेंगे, आयु की वृद्धि करने वाले हैं। प्रेम का स्वामी अपने से लाभ एकादश जा रहा है, तो पराक्रम के द्वारा प्रेम की प्राप्ति, पराक्रम के द्वारा एजुकेशन की प्राप्ति, तो आपके लिए श्रेष्ठ परिणाम देकर जाने वाला है, आपके लिए कोई संदेह नहीं है। मीन लगन मीन राशि, मीन लगन मीन राशि में जो गोचरी स्थिति बन रही है, बेहतर कह सकते हैं। धन के दृष्टिकोण से बेहतर है, व्यापार के दृष्टिकोण से बेहतर है। हाँ, यहाँ पे आपके कुंडली में सूर्य नारायण जो आएंगे वो थोड़ा गेम बिगाड़ेंगे। सूर्य नारायण गेम बिगाड़ेंगे नहीं, बुध महाराज तो आपको पैसा देना चाहते हैं। खैर, 31 मार्च से लेके पूरा आपके कुंडली में बुध महाराज हैं 7 जून तक, तो 7 जून तक बेहतर परिणाम देके जाएंगे। धन कहीं ना कहीं से लाएंगे, धन तो ये लाएंगे व्यापार के माध्यम से, मित्रों के माध्यम से। तो आपकी कुंडली में धनात्मक दृष्टिकोण से देखें तो बुध की गोचरी स्थिति श्रेष्ठ परिणाम देने वाली है। तो बुध के मंत्रों का जाप करिए, बुध को मजबूत करिए, पैसा ज़्यादा कमाइए। आपके लिए मंगलमय शुभकामना। माता रानी कृपा करें। जय माता की, जय जगदम्बा।